तो दोस्तों IPL 2024 के Points Table में हमें हर दिन कई बड़े उलटफेर देखने को मिल रहे हैं, जहां आज IPL 2024 का 31वां मैच कोलकाता नाइट राइडर्स बनाम राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला गया और इस 31वें मैच में राजस्थान रॉयल्स ने कोलकाता नाइट राइडर्स को हराकर Points Table में काफी बड़े उलटफेर कर दिए, जहां कोलकाता नाइट राइडर्स को Points Table में काफी बड़ा नुकसान हुआ है। तो राजस्थान रॉयल्स जो है Points Table में पहले पायदान पर पहुंच चुकी है। तो ऐसे में Points Table में कौन सी टीम किस पायदान पर है, कितने पॉइंट के साथ और यहां से अब प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए किस टीम को कितने मैच और जो है जीतने होंगे, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो है ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको बता दूं, अगर आपको किसी भी मैच का टॉस विनर या फिर मैच विनर का प्रेडिक्शन चाहिए तो आप Raghav Cricket analyst को कांटेक्ट कर सकते हैं। इनकी पूरी डिटेल आपको स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगी। इनका प्रेडिक्शन जो है काफी बेहतर रहता है। तो IPL 2024 के Points Table में 31 मैचों के बाद जो टीम सबसे आखिरी पायदान पर है वो है Royal Challengers Bengaluru. Royal Challengers Bengaluru जो है 10वें पायदान पर बनी हुई इस टीम ने अब तक 7 मैच खेला है और इन 7 मैचों में से सिर्फ एक मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को जीत मिली है, जबकि 6 मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के पास अभी टोटल 2 पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो है -1.185 है, जो कि काफी खराब है। अब इस टीम को 7 मैच और खेलें और इन 7 के सातों मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को जीतने के साथ साथ अपना नेट रन रेट भी बेहतरीन करना होगा प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु का अगला मैच जो होने वाला है वो मैच 21 अप्रैल को कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ खेला जाएगा, जबकि Points Table में 9वें पायदान पर है दिल्ली कैपिटल। दिल्ली कैपिटल जो है IPL 2024 में अब तक 6 मैच खेली है और इन 6 मैचों में से मात्र 2 मैच में दिल्ली कैपिटल को जीत मिली है, जबकि 4 मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां दिल्ली कैपिटल के पास अभी टोटल 4 पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो है -0.975 जो कि काफी खराब है। अब इस टीम को 8 मुकाबला और खेलें और इन 8 मुकाबलों में से दिल्ली कैपिटल को कम से कम 7 मुकाबले में जीतना हासिल करनी होगी, साथ में अपना नेट रन रेट भी अच्छा करना होगा प्ले में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं दिल्ली कैपिटल अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है और मुकाबला कल यानी 17 अप्रैल को गुजरात टाइटन के खिलाफ खेला जाएगा और यह मुकाबला अहमदाबाद में खेला जाने की Points Table में जो टीम आठवें पायदान पर है वो है हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली टीम मुंबई इंडियंस। मुंबई इंडियंस का प्रदर्शन आईपीएल 2024 में अब तक उतना बेहतरीन नहीं रहा, जब तक इस टीम ने आईपीएल 2024 में छह मैच खेला है और इन छह मैचों में से सिर्फ दो मैच में मुंबई इंडियंस ने जीत दर्ज की है, जबकि चार मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां मुंबई इंडियंस के पास अभी टोटल चार पॉइंट है तो इन नेट रन रेट जो है minus zero point two three four है, जो कि काफी खराब है। अभी इस टीम को आठ मैच और खेलें और इन आठ मैचों में से कम से कम छह मैच में और मुंबई इंडियंस को जीत दर्ज करनी होगी प्ले ऑफ में जगह बनाने के लिए। वहीं मुंबई इंडियंस अपना अगला मुकाबला अठारह अप्रैल को पंजाब किंग के खिलाफ खेलने वाली है, जबकि Points Table में सातवें पायदान पर है पंजाब किंग। शिखर धवन की कप्तानी वाली टीम पंजाब किंग जो अब तक छह मैच आईपीएल 2024 में खेली है, इन छह मैचों में से मात्र दो मैच में पंजाब किंग ने जीत दर्ज की है, जबकि चार मैचों में इस टीम को हार मिली है। जहां पंजाब किंग के पास अभी टोटल चार पॉइंट है तो नेट रन रेट जो इस टीम का minus zero point two one eight है, जो कि काफी खराब है। इस टीम को आठ मैच और खेले और आने वाले इन आठ मैचों में से पंजाब किंग को कम से कम छह मैच में और जीत दर्ज करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। साथ में पंजाब किंग को अपना नेट रन रेट भी थोड़ा बेहतरीन करना होगा। वहीं पंजाब किंग्स अपना अगला मुकाबला मुंबई इंडियंस के खिलाफ अठारह अप्रैल को अपने होम ग्राउंड पर खेलने वाली है, जबकि Points Table में छठे पायदान पर है गुजरात टाइटन। गुजरात टाइटन का प्रदर्शन आईपीएल 2024 में अब तक ठीक ठाक रहा है, जब तक इस टीम ने छह मैच खेला और इन छह मैचों में से जहां गुजरात टाइटन को तीन मैच में जीत मिली है तो इन तीन मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां भी गुजरात टाइटन के पास टोटल छह पॉइंट है तो इस टीम का जो नेट रन रेट है minus zero point six three seven है, जो कि काफी ज्यादा खराब है। अभी इस टीम को आठ मैच और खेले और आने वाले इन आठ मैचों में से पांच मैच में गुजरात टाइटन को कम से कम जीतने के साथ साथ अपना नेट रन रेट और भी बेहतरीन करना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं गुजरात टाइटन का अगला मुकाबला जो होने वाला है वह मुकाबला कल दिल्ली कैपिटल के खिलाफ अहमदाबाद में खेला जाएगा, जबकि Points Table में जो टीम पांचवें पायदान पर है वो है केएल राहुल की कप्तानी वाली team Lucknow Super Giants. Lucknow Super Giants का प्रदर्शन अब तक आईपीएल 2024 में काफी बेहतर रहा है, जहां तक इस टीम ने छह मैच खेले और इन छह मैचों में से जहां तीन मैच में लखनऊ सुपर जायंट्स ने जीत दर्ज की है तो इन तीन मैचों में लखनऊ सुपर जायंट्स को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास अभी टोटल छह पॉइंट है तो इन नेट रन रेट जो है plus zero point zero three eight है, जो कि थोड़ा बेहतर है। अब इस टीम को आठ मैच और खेलें और इन आठ मैचों में से कम से कम पांच मैच में और जीत दर्ज करनी होगी लखनऊ सुपर जायंट्स को प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं अगर आने वाली ये टीम छह या सात मुकाबला और जीत जाती है तो ये टीम ऑफिशियली प्ले ऑफ में भी क्वालिफाई कर सकती है। वहीं लखनऊ सुपर जायंट्स अपना अगला मुकाबला उन्नीस अप्रैल को चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ अपने होम ग्राउंड पे खेलने वाली है, जबकि Points Table में चौथे पायदान पर है Sunrisers Hyderabad. Sunrisers Hyderabad IPL में काफी बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए नजर आ रही है। जहां तक इस टीम ने छह मुकाबला आईपीएल 2024 में खेला है और इन छह मुकाबले में से चार मुकाबले में सनराइजर्स हैदराबाद ने जीत दर्ज की है, जबकि मात्र दो मुकाबले में इस टीम को हार मिली है। जहां सनराइजर्स हैदराबाद के पास अभी टोटल आठ पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो है plus zero point five zero two है, जो कि काफी ज्यादा बेहतरीन है। अभी सनराइजर्स हैदराबाद को आठ मैच और खेलें और इन आठ मैचों में से कम से कम चार मैच में और इस टीम को जीत दर्ज करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं सनराइजर्स हैदराबाद अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला मुकाबला 20 अप्रैल को खेला जाएगा दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ, जबकि Points Table में जो टीम तीसरे पायदान पर है वो है चेन्नई सुपर किंग। ऋतुराज गायकवाड़ की कप्तानी वाली team Chennai super king IPL के इतिहास की पांच बार की चैंपियन, जो अब तक छह मैच खेली है और इन छह मैचों में से जहां चार मैच में चेन्नई सुपर किंग ने जीत दर्ज की है, तो इन दो मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां चेन्नई सुपर किंग के पास अभी टोटल आठ पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो है plus zero point seven two six है, जो कि सनराइजर्स हैदराबाद से काफी बेहतरीन है। अब इस टीम को आठ मैच और खेला और इन आठ मैचों में से चेन्नई सुपर किंग कम से कम चार मैच में और जीत दर्ज करनी होगी प्ले ऑफ में जगह बनाने के लिए। वहीं अगर आने वाले टीम पांच मैच में और जीत दर्ज कर लेती है तो ये टीम ऑफिशियली प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। चेन्नई सुपर किंग का अगला मुकाबला उन्नीस अप्रैल को लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ खेला जाएगा, जबकि Points Table में जो टीम दूसरे पायदान पर है वो है आज का मैच हारने वाली टीम कोलकाता नाइट राइडर्स। कोलकाता नाइट राइडर्स श्रेयस अय्यर की कप्तानी वाली टीम को आज के मैच में राजस्थान रॉयल्स ने हरा दिया, जहां कोलकाता नाइट राइडर्स जो अब तक आईपीएल 2024 में छह मैच खेले और इन छह मैचों में से जहां चार मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स ने जीत दर्ज की है, तो इन दो मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां कोलकाता नाइट राइडर्स के पास अभी टोटल आठ पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो इस टीम का प्लस में काफी बेहतर है। अभी इस टीम को आठ मैच और खेला और इन आठ मैचों में से कम से कम चार मैच में और जीत दर्ज करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं कोलकाता नाइट राइडर्स का अगला मुकाबला जो होने वाला है वो मुकाबला रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के खिलाफ खेला जाएगा 21 अप्रैल को, जबकि Points Table में सबसे पहले पायदान पर है आज का मैच जीतने वाली टीम राजस्थान रॉयल्स। संजू सैमसन की कप्तानी वाली टीम राजस्थान रॉयल्स ने आज के मैच में काफी बेहतरीन प्रदर्शन करके कोलकाता नाइट राइडर्स को हरा दी। राजस्थान रॉयल्स जो अब तक सात मैच आईपीएल 2024 में खेली है और इन सात मैचों में से छह मैच में राजस्थान रॉयल्स को जीत मिली है, जबकि मात्र एक मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां भी राजस्थान रॉयल्स के पास टोटल बारह पॉइंट है, जो कि सभी टीमों से सबसे ज्यादा पॉइंट इस टीम के पास है, तो इन नेट रन रेट जो इस टीम का प्लस में काफी ज्यादा बेहतरीन है। अब इस टीम को सात मैच और खेलना और आने वाले इन सात मैचों में से राजस्थान रॉयल्स को कम से कम दो मैच में और जीत दर्ज करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं राजस्थान रॉयल्स आने वाले तीन या फिर चार मैच में और जीत दर्ज कर लेती है तो ये टीम ऑफिशियली प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के साथ साथ Points Table में पहले पायदान पर भी फिनिश कर सकती है। तो दोस्तों वहीं राजस्थान रॉयल्स अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला मुंबई इंडियंस के खिलाफ 22 अप्रैल को खेला जाएगा। तो दोस्तों ये रहा आईपीएल 2024 का नया Points Table जो कि 31वें मैच कोलकाता नाइट राइडर्स बनाम राजस्थान रॉयल्स के मैच के बाद का है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या Points Table में पहले पायदान पर राजस्थान रॉयल्स फिनिश कर पाएगी? कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना। अगर आप वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.